Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि bihar deled का थर्ड मेरिट लिस्ट दोस्तों जारी कर दिया गया है, लेकिन दोस्तों बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका अभी तक कोई भी college अलॉट नहीं हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका college अलॉट हो चुका है थर्ड मेरिट लिस्ट में, तो दोस्तों उनके लिए 17 दिसंबर तक एडमिशन का लास्ट डेट निर्धारित किया गया है। दोस्तों हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं वैसे स्टूडेंट जिनका कोई भी college अभी तक अलॉट नहीं हुआ है, तो आखिर वो एडमिशन कैसे पा सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं मेन रीज़न क्या है कि दोस्तों सभी को चाहिए सरकारी, यानी सभी को गवर्नमेंट कॉलेज चाहिए। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि उनका मार्क्स जो है प्राइवेट कॉलेज के लायक भी आया नहीं हुआ, ठीक है। तो दोस्तों सबको चाहिए सरकारी, तो सरकारी सबको मिलना पॉसिबल नहीं है। तो दोस्तों इसके लिए आपको जो है कि मार्क्स लाना पड़ेगा 200 प्लस मार्क्स, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप एडमिशन कैसे पा सकते हैं सरकारी कॉलेज में। तो दोस्तों इसके लिए वीडियो को प्लीज़ एंड तक जरूर देखिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों bihar deled admission प्रवेश परीक्षा 2023 से 25 सेशन के लिए, यानी नेक्स्ट ईयर, यानी नए सेशन के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन आवेदन 16 जनवरी 2023 से शुरू हो जाएगी और इसकी अंतिम तिथि 8 फरवरी तक निर्धारित की गई है। दोस्तों आपको बता दूं 2 मार्च 2023 को जो है कि इसका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा और प्रवेश परीक्षा जो होगी 13 मार्च से लेकर 20 मार्च 2023 के बीच में आयोजित की जाएगी, ठीक है। और इसका आंसर की जो है कि 27 से 30 मार्च के बीच में अपलोड रहेगा। अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन वगैरह डालना है तो डाल सकते हैं। और इसकी काउंसलिंग की प्रक्रिया मई 2023 में शुरू हो जाएगी और इसका एडमिशन की प्रक्रिया जो होगी दोस्तों, और एडमिशन की प्रक्रिया जो होगी आपको जून से पहले एडमिशन की प्रक्रिया कंफर्म करा ली जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट सोचेंगे कि फिर से नया एग्जाम देना होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप नया एग्जाम देते हैं तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको बढ़िया से तैयारी करना पड़ेगा और 200 प्लस मार्क्स आपको लाना होगा, ठीक है। उसके बाद ही जो है कि आपको सरकारी कॉलेज मिल सकता है, ठीक है। तो दोस्तों आप नए सेशन के लिए बढ़िया से तैयारी करें और बढ़िया से एग्जाम दें, उसके बाद ही जो है कि आपको सरकारी कॉलेज अलॉट हो सकता है, ठीक है।
तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको पूरी जानकारी दी। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज लाइक कीजिएगा ताकि मुझे मोटिवेट मिले, और ऐसे ही अपडेट्स और जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही अपडेट्स और जानकारी आपको आगे भी मिलते रहे। धन्यवाद।